हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Meso Compounds and Racemic Mixture के बारे में। बट ये वीडियो देखने से पहले मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप Stereochemistry का प्रीवियस वीडियोस देख लीजिए, Playlist का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। So let's start this topic. अब हम लोग बात करते हैं मीजो कंपाउंड की। तो मीजो कंपाउंड क्या होता है, एक हमने एग्जांपल लिया C H three B H C H B R C H B R and C H three. तो यहाँ पर क्या होगा, जब हम लोग बात करेंगे इसको इस तरीके से हम लोग लिखेंगे तो यहाँ पर भी दो कायरल सेंटर है, एक ये वाला क्योंकि इस कार्बन से इस कार्बन से क्या जुड़ा हुआ है, हाइड्रोजन जुड़ा हुआ है, ब्रोमीन जुड़ा हुआ है, सी एच थ्री जुड़ा हुआ है और ये पर्टिकुलर ये नीचे वाला पूरा ग्रुप जुड़ा हुआ है। और इस कार्बन की बात करते हैं तो यहाँ पर भी हाइड्रोजन जुड़ा हुआ है, ब्रोमीन जुड़ा हुआ है, सी एच थ्री जुड़ा हुआ है और ऊपर वाला पूरा ग्रुप जुड़ा हुआ है। तो दो कायरल सेंटर हैं। अब इसका जब हम लोग मिरर इमेज बनाएंगे तो ये क्या होगा, ये एक दूसरे के ऊपर सुपर इम्पोजेबल नहीं होगा। और इसको जब दो पार्ट में डिवाइड करेंगे तो इनमें क्या होगा, सिमेट्री भी नहीं होगा, आपस में सिमेट्री भी नहीं होगा, मतलब ये ऑप्टिकली एक्टिव होंगे। अब इसी का दूसरा कंडीशन ले लेते हैं, C H three C H three, left side में दोनों बी आर है, राइट साइड में दोनों एच है। अब इसका मिरर इमेज बनाएंगे तो लेफ्ट साइड में दोनों एच है, राइट साइड में दोनों बी आर है। ओके, अब इसमें क्या होता है, इन दोनों ही कंपाउंड में देखोगे तो इनको बीच से कट करोगे, बीच से कट करोगे तो क्या होगा, यहाँ पर प्लेन ऑफ सिमेट्री होता है, ऊपर वाला हाफ पोर्शन नीचे वाला हाफ पोर्शन, मतलब दो बराबर भागों में इसको हम लोग डिवाइड कर सकते हैं। वैसे इसमें इसको भी दो बराबर भागों में डिवाइड कर सकते हैं, टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइडेबल है, इसको हम लोग बोलते हैं प्लेन ऑफ सिमेट्री। तो जब भी प्लेन ऑफ सिमेट्री होता है तो वहां पर क्या होता है, जब ये इसको इस कंपाउंड में प्लेन ऑफ पोलराइज्ड लाइट जाएगा तो उसमें ऊपर वाला जो पार्ट है प्लेन ऑफ पोलराइज्ड लाइट को, ये ये वाला जो कायरल कार्बन है, मान लीजिए ये प्लस टेन डिग्री रोटेट कर रहा है तो ये वाला माइनस टेन डिग्री रोटेट कर देगा और अल्टीमेटली प्लस और माइनस क्या हो जाएगा, आपस में जीरो हो जाएगा। तो अल्टीमेटली ये ऑप्टिकली इनएक्टिव हो जाएगा, ऑप्टिकली इनएक्टिव हो जाएगा। इसमें इंटरनली जो रोटेशन है वो एक दूसरे को कैंसिल कर देते हैं। यहाँ पर हम लोग बात करते हैं चार कंपाउंड की, वन टू थ्री फोर। तो वन और टू तो ऑप्टिकली एक्टिव है हमारा, इसका जो भी रोटेशन होगा, मान लीजिए इसका प्लस प्लस टेन है तो इसका माइनस टेन होगा, इसका माइनस टेन है तो इसका प्लस टेन होगा, एक डेक्स्ट्रो है तो एक लियो है। बस इस कंडीशन में वैसा नहीं होगा, इसका भी टोटल ऑप्टिकल रोटेशन जीरो होगा, इसका भी टोटल ऑप्टिक, ऑप्टिकल रोटेशन जीरो होगा। प्लेन ऑफ पोलराइज्ड लाइट को रोटेट नहीं कर पाएगा। क्यों? क्योंकि इसमें कंपाउंड के अंदर में ही इंटरनल सिमेट्री है।
तो जब ऑप्टिकल रोटेशन जीरो हो गया तो अल्टीमेटली दोनों कंपाउंड तो एक ही हो गया ना, दोनों कंपाउंड एक ही हो गया। जब ऑप्टिकल रोटेशन में कोई डिफरेंसेस नहीं है तो दोनों कंपाउंड तो एक ही हो गया। अब आगे इसका पॉइंट्स देखते हैं कि क्या क्या डिटेल्स है। A molecule with two chiral carbons will not, will not always have four possible stereomers. तो जो मॉलिक्यूल है जिसमें दो कायरल सेंटर है वहां पर जरूरी नहीं है कि चार पॉसिबल स्टीरियोमर्स है, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसका ऊपर का ग्रुप और नीचे का ग्रुप सेम है सी एच थ्री, तो उसकी वजह से इसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री आ गई। Sometimes there may be only three because some molecules with chiral centers are overall achiral. तो उसमें क्या होता है, बहुत बार क्या होता है कि यहाँ पर चार हमारे पास कंपाउंड की जगह या फिर चार कॉन्फ़िगरेशन की जगह हमारे, हमें ओनली तीन, तीन कॉन्फ़िगरेशन मिलेगा, बिकॉज कुछ कंपाउंड, ये पर्टिकुलर कंपाउंड में दो कायरल कार्बन है, लेकिन अल्टीमेटली फाइनल देखोगे तो इसमें ये कंपाउंड क्या है, एकायरल है। क्यों? क्योंकि इसका ऑप्टिकल रोटेशन जीरो हो गया, ऑप्टिकल रोटेशन जीरो हो गया तो वो कंपाउंड क्या हो गया, एकायरल हो गया, उसकी ऑप्टिकल एक्टिविटी है ही नहीं, तो वो क्या होता है, ओवरऑल एकायरल हो जाता है। तो यहाँ पर एक कंपाउंड, यहाँ पर दूसरा कंपाउंड, और ये दोनों मिला करके हम लोग एक ही कंपाउंड गिनेंगे। ये हो गया हमारा तीसरा कंपाउंड। अब नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, तो यहाँ पर क्या होगा, these are meso compounds which are superimposable on its mirror image and due to element of symmetry optically inactive due to internal compensation. तो यहाँ पर क्या होता है, ये कंपाउंड हमारे, ये जो कंपाउंड है थर्ड कंपाउंड, ये हमारा Meso Compounds होता है, बिकॉज ये superimposable on its mirror image, इनके मिरर इमेज को सुपर इम्पोज करने की कोशिश करेंगे तो सुपर इम्पोज हो जाएगा, बिकॉज यहाँ पर से ये सी एच थ्री है, ये सी एच थ्री, तो इसको घुमा करके इस सी एच थ्री को नीचे ले आओ, इस सी एच थ्री को ऊपर ले आओ, 180 डिग्री में घुमा लो। 180 डिग्री में घुमाने पर इसके एक्टिविटी में कोई वो नहीं आता है, कोई डिफरेंसेस नहीं आता। आगे हम लोग फिशर प्रोजेक्शन में इसको पढ़ेंगे। तो जब ऐसे कर दोगे इसको पूरा ये घुमा करके इस सी एच थ्री को नीचे, इस सी एच थ्री को ऊपर, तो ये जो ब्रोमीन है दोनों इस ब्रोमीन के ऊपर, ये दो हाइड्रोजन है, इस हाइड्रोजन के ऊपर आ जाएंगे, तो अल्टीमेटली क्या हो जाएगा, सुपर इम्पोज हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके का कंपाउंड जो, जो क्या होता है, सुपर इम्पोजेबल हो जाता है इसके मिरर इमेज में, किसके कारण, due to element of symmetry, और इनका जो ऑप्टिकल एक्टिविटी है वो जीरो हो जाता है। क्यों, ड्यू टू इंटरनल कंपेंसेशन। यहाँ पर इंटरनल कंपेंसेशन हो रहा है, मतलब ये वाला पार्ट का एक्टिविटी ये वाले कायरल कार्बन और इसका ऊपर वाला पार्ट ये वाला कायरल कार्बन और इसके नीचे वाला पार्ट, तो इनकी जो एक्टिविटी है आपस में नल एंड वाइड हो जाती है, मतलब आपस में कैंसिल आउट हो जाती है। तो इसी को हम लोग बोलते हैं इंटरनल कंपेंसेशन।
तो इसका ऑप्टिकल एक्टिविटी अल्टीमेटली जीरो हो जाता है Meso Compounds का। तो ये हो गया हमारा डिटेल्स Meso कंपाउंड का। आगे हम लोग देखेंगे Racemic Mixture, because racemic mixture में भी ऑप्टिकल एक्टिविटी जीरो हो जाती है, बट उसमें क्या होता है, एक्सटर्नल कंपेंसेशन होता है। यहाँ पर देख रहे हो एक ही कंपाउंड के अंदर में हो रहा है। ओके, अब हम लोग देखते हैं Meso Compounds and Racemic Mixture. तो Racemic Mixture का बात करेंगे तो Meso कंपाउंड जैसा ही होता है, उसमें ऑप्टिकल एक्टिविटी जीरो होती है, बट उसमें क्या होता है, एक्सटर्नल कंपनसेशन होता है। फॉर एग्जांपल इसमें हमने एक कंपाउंड ले लिया और एक दूसरा कंपाउंड ले लिया। फॉर एग्जांपल ये हमारा इसका फिफ्टी परसेंट है, इसका फिफ्टी परसेंट है, ये दोनों एक दूसरे के मिरर इमेज है। और इसका ऑप्टिकल रोटेशन मान लीजिए प्लस है, प्लस ट्वेंटी डिग्री है, तो इसका माइनस ट्वेंटी डिग्री होगा। तो क्या होगा, दोनों का रोटेशन, दोनों का रेशियो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट है, plus twenty degree minus twenty degree, आपस में कैंसिल आउट करेंगे, एक ही सॉल्यूशन में प्रेजेंट होंगे, तो क्या होगा, इसका टोटल ऑप्टिकल रोटेशन जीरो हो जाएगा। और ये क्या हो गया, एक्सटर्नल कंपेंसेशन है, क्योंकि ये कंपाउंड अलग है, ये कंपाउंड अलग है। अब Meso कंपाउंड की बात करेंगे तो वही जो हमने पुराने स्लाइड में बात किया था, इसमें क्या होगा, इसका भी जीरो होता है, इसका भी जीरो होता है, मतलब कंपाउंड के अंदर में ही इंटरनल कंपेंसेशन हो जा रहा है, तो इसका भी जीरो, इसका भी जीरो, तो अल्टीमेटली दोनों एक ही तरीके का कंपाउंड है, एक ही कंपाउंड है, तो इसको एक ही कंपाउंड गिनेंगे। और ये होता है हमारा Meso कंपाउंड, जिसमें इंटरनल कंपेंसेशन होता है, इसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री सिमेट्री होती है इंटरनली। ओके, अब डिटेल्स देखते हैं। Racemic mixture is a mixture containing equal amount of enantiomers, that is 50% plus 50%. तो Racemic Mixture में क्या होता है, इक्वल अमाउंट ऑफ इनेंशियोमर्स होता है। ये वाला प्लस इनेंशियोमर है तो ये वाला माइनस होगा, इसका 50% इसका 50%, दोनों आपस में कैंसिल आउट कर देते हैं, ऑप्टिकली इनएक्टिव हो जाता है। तो Racemic Mixture का ऑप्टिकल रोटेशन जीरो होता है। It is optically inactive due to external compensation of optical rotation. तो जैसे मैंने बताया कि यहाँ पर एक्सटर्नल कंपेंसेशन हो रहा है, यहाँ पर इंटरनल कंपेंसेशन हो रहा है। एक्सटर्नल कंपेंसेशन मतलब इसका प्लस ट्वेंटी है तो इसका माइनस ट्वेंटी हो जाएगा, आपस में कैंसिल आउट हो गया। यहाँ पर क्या हो रहा था, यहाँ पर ऊपर वाले पार्ट का जो भी रोटेशन होगा, मान लीजिए प्लस टेन है, नीचे वाले का माइनस टेन है, तो आपस में कैंसिल आउट हो गया, जीरो हो गया। तो जीरो Meso कंपाउंड में भी होता है, Racemic Mixture में भी होता है, लेकिन एक में एक्सटर्नल होता है और दूसरे में मीजो में क्या होता है, इंटरनल होता है। It has a temporary optical inactivity and can be resolve by proper chemical treatment. तो ये क्या होता है, टेम्पररी ऑप्टिकल इनएक्टिविटी होती है, इसको रिजॉल्व किया जा सकता है by proper chemical treatment, but इसको रिजॉल्व नहीं किया जा सकता, Meso कंपाउंड को रिजॉल्व नहीं किया जा सकता। Racemic Mixture में रेशियो चेंज करेंगे तो उसका ऑप्टिकल एक्टिविटी आ जाएगा, या फिर उसका Racemic Mixture को किसी भी तरीके से हम लोग सेपरेट कर पाए तो वहां पर ऑप्टिकल एक्टिविटी उसका शो होने लगेगा, बट यहाँ पर वैसा कुछ नहीं होता, इसका ऑप्टिकल एक्टिविटी परमानेंट होता है।
Meso compound is optically inactive due to internal compensation of optical rotation, ये मैंने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है। आई होप आपको Meso Compounds और Racemic Mixture बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं फिशर प्रोजेक्शन के बारे में। Thank you so much.